रोहतक लोकसभा क्षेत्र से तो कांग्रेस पार्टी का ही दबदबा चल रहा है।
ये अरविंद जी आ, हुए थे लोकसभा से चुने गए थे यहाँ से, अच्छे उससे जिताए गए थे। उसके बाद उन्होंने इस इलाके में एक बार भी आके ये नहीं देखा कि भाई कहीं गांव खेड़ा भी है या पालावास भी है या नांगड़े, इस एरिए में वो आज तक नहीं आए हैं।
हर साल तो बीजेपी सरकार में हमें मुआवजा मिला है, हम ज़मींदार आदमी हैं। कांग्रेस के टाइम हमें कभी भाव नहीं मिले, कभी नुकसान का कोई पैसा नहीं मिला।
जी आसावास गांव में तो कांग्रेस का चल रहा है अच्छी तरह बढ़िया तरीके से।
कांग्रेस का रीजन?
रीजन जी अच्छे काम करा रहे, बुढ़ापा पेंशन छह हजार रुपये करवा रहे हैं।
मोदी जी के टाइम में हमारे इस एरिया में से इतने बच्चों को सर्विस मिली है कि कांग्रेस ने शायद बीस साल में भी इतने बच्चे नहीं लगाए।
माहौल जी के नाम से बने रहे ऐसे deependerhooda का हुड्डा का वोट डालने के लिए।
आज में हमें कभी भी लाइट नहीं मिली, दक्षिणी हरियाणा को कभी लाइट नहीं मिली, एक घंटा लाइट मिलती थी, ना पानी मिला ना रोड मिले।
पाँच साल हो गए स्कूल में यो बच्चे बालक दुख पा रहे हैं। बारह साल का स्कूल करवा दो, बारह का वोट देंगे हम।
आज हम पहुंचे हैं रोहतक लोकसभा के कोसली विधानसभा क्षेत्र में। यहां का वोटर अब मुखर होकर बोलने लगा है। कांग्रेस से deependerhooda और भाजपा से डॉक्टर अरविंद शर्मा मुख्य रूप से चुनावी मैदान में हैं। अन्य उम्मीदवारों की चर्चा बस नाम मात्र की है। कोसली विधानसभा क्षेत्र ऐसा क्षेत्र है जहां पर लोकसभा में deependerhooda का विजय रथ पिछले दो लोकसभा चुनाव में रुकता रहा है। इस बार यहां का माहौल बदला हुआ बताया जा रहा है। आइए हम सीधे मतदाताओं के बीच लेकर चलते हैं, खुद सुनिए यहाँ कांग्रेस और भाजपा उम्मीदवारों को लेकर मतदाताओं का रुख। आज हम आए हैं कोसली के जीवड़ा गांव में। आज हम इनसे बात करेंगे कि बीजेपी और कांग्रेस के बीच कैसा माहौल है। रोहतक से अरविंद शर्मा बीजेपी के प्रत्याशी हैं और कांग्रेस के उम्मीदवार दीपेंद्र सिंह हुड्डा। तो हम इनसे बात जानेंगे कि कैसा क्या माहौल है। आप बताइए, दोनों में क्या माहौल देखते हैं आप?
दोनों में माहौल दोनों बराबर का ही है।
बराबर।
हाँ जी।
आपका नाम?
कविराज।
क्या उपलब्धियां देखते हैं बीजेपी की, क्या काम कराया है, क्या इन सब के बारे में बताएंगे थोड़ा?
बीजेपी ने काम करवाया है। हाँ जी, बीजेपी ने काम करवाया, बिजली हो, पानी हो, हर चीज में काम करवाया।
हम्म, हम्म। आप बताइए।
दोनों सेम है मैडम।
बीजेपी का अगर बीजेपी का है तो क्यों है, कांग्रेस का क्यों है तो क्यों है, इसके बारे में थोड़ा बताएंगे, एक्सप्लेन कर पाएंगे?
इस बारे में क्या एक्सप्लेन करें, बंदा सारा ही सही है। तो फिर उसने भी काम करवाया था जो सांसद था फिलहाल, तो उसने सारा काम पानी पोनी वगैरह सारा काम करवा रखा है काम, बाकी तो ऐसी कोई बात ना है।
हाँ। अरविंद शर्मा। हम्म।
जी आसावास गांव में तो कांग्रेस का चल रहा है अच्छी तरह बढ़िया तरीके से।
कांग्रेस का रीजन?
रीजन जी अच्छे काम करा रहे, बुढ़ापा पेंशन छह हजार रुपये करवा रहे हैं और महंगाई पे भी कंट्रोल करेगा, पाँच सौ रुपये का सिलेंडर भी करने को कह रहे हैं और जो वादा बोल रहे हैं वो करके दिखा रहे हैं वो। और जी बीपीएल जो प्लाट थे सौ सौ गज के, तकरीबन कांग्रेस के ही टाइम में दिए गए। हाँ जी, ये पहले कांग्रेस के टाइम में दिए हुए थे कि अब ये कब्जा मिला है बस इस टाइम पे। तो।
किसका माहौल देख रहे हैं बीजेपी कांग्रेस में से?
कांग्रेस।
आज हम रोहतक लोकसभा क्षेत्र कोसली के हासावास गांव में हैं। आपका नाम बताइए।
सुमन है जी।
सुमन, आप कैसा माहौल देख रहे हैं?
माहौल जी के नाम से बने रहे ऐसे दीपेंद्र हुड्डे का हुड्डा का वोट डालने के लिए तो ये गांव इकट्ठा हो रहा है ऐसे तो।
कौन सी है? आपका नाम?
संदीप कुमार।
आप कांग्रेस और बीजेपी में किसका माहौल देख रहे हैं जीवड़ा में?
जीवड़ा में बीजेपी को माहौल है।
बीजेपी को क्यों और कांग्रेस को क्यों नहीं, इसके बारे में थोड़ा।
बीजेपी ने नौकरी दी है बिना उसते, बिना खर्ची पर्ची ते, और हम तो राव इंद्रजीत सिंह का आदमी सा, इसलिए बीजेपी की दे रहा था।
हम्म। हम्म।
मेन बात यह है राव इंद्रजीत सिंह की वजह से।
देखो जी बीजेपी का है।
बीजेपी का रहेगा बेटा।
तो कोई उपलब्धियां बता दीजिए बीजेपी की।
सारे काम निष्पक्ष हो रहे हैं, बताओ। कोई ऑफिस के चक्कर काटने नहीं, कोई तहसील के चक्कर काटने नहीं, सब ऑनलाइन काम हो रहे, घर बैठे बच्चे काम कर लेते हैं। फिर बगैर पैसे दिए लिए बच्चे नौकरी खूब लगे हैं यहाँ के।
लेकिन बेरोजगारी का मुद्दा अभी भी गर्म है, उस पर क्या बोलेंगे?
ये तो शुरू से ही रहा रहेगा, हर आदमी को नौकरी नहीं मिल सकती कभी भी। जो इंटेलिजेंट बच्चे उनको सबको मिल रही है।
बीजेपी कांग्रेस में आप किसका माहौल देख रहे हैं?
हम तो जी कांग्रेस के हमारे तो।
ये बदलाव कैसे आया? पाँच साल पहले ऐसा नहीं था, आप कैसे बदलाव देख रहे हैं?
तो दिन ब दिन बदलाव तो होएगा जी, के नाम से जगदीश आने ते भी फर्क पड़ा है हमारे। क्यों जगदीश कुछ बंदे थे ना खिलाफ में चालक थे, तो उसकी, उसकी वजह से भाई है कुछ लोग।
हम्म। किन मुद्दों को लेकर आप इस बार वोट डालेंगे?
देखिए जी, वोट तो हम वैसे तो हमारे गांव में मेन समस्या तो है जो ये मक्खियां हैं, ये बहुत ज़्यादा हो रही हैं जीवड़ा गांव में, और इनसे सभी परेशान हैं, जीव जंतु भी, इंसान भी। मतलब यहाँ बहुत ज़्यादा मक्खियों का हमारे आसपास के क्षेत्र में ही ज़्यादा वो है। तो हम मेन हमारी समस्या यही है कि इनका।
आपके इस गांव की क्या समझ, जीवड़ा गांव की?
पाँच साल हो गए स्कूल में यो बच्चे बालक दुख पा रहे हैं। बारह साल का स्कूल करवा दो, बारह का वोट देंगे हम।
अच्छा,
हाँ, और एक यो समस्या है, और गांव में अस्पताल खुलना चाहिए।
हम्म, हम्म।
दुख होते दुखी होते डोलने बड़े बूढ़े की चले जा हैं, अस्पताल होना चाहिए। ये दो चीज तो जरूर होनी चाहिए, अस्पताल होना चाहिए, बारह लाख का स्कूल खुलना चाहिए। वोट देंगे बड़ी खुशी से। ये घर के हिसाब से तो कांग्रेस भी कर देते चलती आ रही है, वो भी कर देती, किसकी बता।
घर वाले बताते हैं वोट डालने के लिए, आप खुद अपने उससे डालते हो?
मैं तो जो जो घर यो काम कर दो, वोट घर के ना जानू मैं वोट दूंगी, यो काम करवा दो बस।
ठीक है, अपनी मर्जी से दोगे।
हाँ, हाँ।
और मर्जी दूंगी, ये दो काम करवा दो।
आज में हमें कभी भी लाइट नहीं मिली, दक्षिणी हरियाणा को कभी लाइट नहीं मिली, एक घंटा लाइट मिलती थी, ना पानी मिला ना रोड मिले। ये बताओ, बिल्कुल चौबीस घंटा लाइट है जी।
और अब लाइट का कैसा क्या है? और पानी?
पानी बिल्कुल इतना छिक्का पानी है, कमी नहीं है पानी की हमारे यहाँ पे। रोडों की कमी नहीं, रोडों की कमी नहीं कहीं भी, काम सारे बढ़िया हो रहे हैं।
हम्म। आप नाम बताओ अपना।
सुनील यादव जी।
बीजेपी और कांग्रेस में किसका माहौल देख रहे हैं?
हम तो जी बीजेपी से ही हैं, शुरू से कैंडिडेट, और हमारा तो बढ़िया काम हुआ है बीजेपी सरकार में।
हम्म।
कांग्रेस टाइम हमें कभी कोई काम नहीं मिला।
आप एक दो काम बता दीजिए।
हर साल तो बीजेपी सरकार में हमें मुआवजा मिला है, हम जमींदार आदमी हैं। कांग्रेस के टाइम हमें कभी भाव नहीं मिले, कभी नुकसान का कोई पैसा नहीं मिला। ये जब से बीजेपी आई है तब से हमें हर साल मुआवजा मिल रहा है, ठीक है, हर हर चीज़ का भाव बढ़िया मिल रहा है।
आप सबसे पहले बताइए कौन सा गांव है और आपका नाम क्या है?
खेड़ा आलमपुर, खेड़ा आलमपुर, राकेश कुमार।
राकेश कुमार। आप ये बताइए कांग्रेस और बीजेपी में किसका माहौल देख रहे हैं?
यहाँ अभी तो ये एमपी के चुनाव है भाई, विधानसभा के चुनाव तो इसके बाद में लोकसभा चुनाव है, तो हमारे यहाँ तो फिलहाल गांव की बात करो, गांव की माहौल मेरा तो दीपेंद्र की तरफ है।
हाँ, लोकसभा चुनाव के लिए। गांव की बता दीजिए। अब मुझे ये बताइए 2019 में और 2024 में क्या बदलाव देख रहे हैं चुनाव में?
2019 और 2024।
हम्म।
हाँ हाँ, मैं हम तो ये बदलाव दे रहे हैं जो पहले ये अरविंद जी आ, हुए थे लोकसभा से चुने गए थे यहाँ से, अच्छे उससे जिताए गए थे।
हम्म, हम्म, हम्म।
उसके बाद उन्होंने इस इलाके में एक बार भी आके ये नहीं देखा कि भाई कहीं गांव खेड़ा भी है या पालावास भी है या नांगड़े, इस एरिए में वो आज तक नहीं आए हैं।
जी।
तो हम उस क्या उनके ऊपर विश्वास करेंगे?
कुछ काम नहीं कराया।
कुछ भी।
आप बताइए।
हाँ जी, हम तो ये बीजेपी से ही हैं, हम तो मोदी को वोट दे रहे हैं हम तो।
किन मुद्दों को लेकर के आप चुनाव में शामिल होंगे?
उपलब्ध तो जी क्या बताएं, हम तो इतना नहीं पता हमने तो, हम तो मोदी के पीछे हैं हम तो।
मोदी मैजिक है।
हम्म।
ठीक है, आप बताइए।
हमारा कुछ नहीं पता जी, अभी अभी कैंडिडेट ही ना पहुंचे हैं कोई।
सरकार ने जो करवाए हों।
ना ना सरकार ने कुछ ना करवाया हमारे लिए।
चलो आप बताइए।
इनसे पूछो,
मोदी की जी हमारी तो।
मोदी जी, तो किन मुद्दों को लेकर आप वोट डालेंगे?
ये चीजें ना फिर हमने तो वोट देनी सीधे दे मोदी की।
मतलब कोई फर्क नहीं पड़ता।
मोदी का नाम पर वोट दे रहा है।
हाँ, कोई।
आप बताइए।
देखो जी, ऐसा है कि मोदी जी ने देश को बहुत आगे पहुंचा दिया है और हम मोदी जी के ही साथ हैं, मोदी जी को ही वोट देंगे।
हम्म, हम्म।
मोदी जी के टाइम में हमारे इस एरिया में से इतने बच्चों को सर्विस मिली है कि कांग्रेस ने शायद बीस साल में भी इतने बच्चे नहीं लगाए।
इसलिए हम मोदी को ही वोट।
रोहतक लोकसभा के कोसली विधानसभा क्षेत्र के चांदनवास गांव है। आज हम यहाँ मौजूद है, आज इनसे जानेंगे बीजेपी और कांग्रेस के बीच कैसा माहौल है। आप बताइए कैसा माहौल देखते हैं?
उरा तो कांग्रेस को।
कांग्रेस का। भाजपा ने कुछ भी नहीं कराया क्या?
उरा तो नहीं करवाया कुछ भी।
और 2019 और 2024 के माहौल में कुछ बदलाव?
कुछ भी बदलाव ना, बस ये परे परे कर रहे, एक सौ सत्तर की धारा तोड़ी, राम मंदिर बनाया, और क्या पूरे पब्लिक को तो वो नुकसान आ रहा है।
क्या आप माहौल देख रहे हैं, किसका माहौल है?
पब्लिक लाइन में लगा रखी है।
हमारे माहौल है कांग्रेस का।
किसका माहौल देख रहे हैं, बीजेपी का, कांग्रेस का? आप यूथ है, आप किसके लिए, किस स्तर पर आप वोट देंगे, किन मुद्दों को लेकर क्या वोट देंगे चुनाव?
हम तो जी रोजगार के मुद्दे पर वोट देंगे ताकि हमें रोजगार भी प्राप्त हो और ये निजीकरण कम होना चाहिए, सरकार सरकार में रोजगार मिले। और जी कोसली रोहतक लोकसभा क्षेत्र से तो कांग्रेस पार्टी का ही दबदबा चल रहा है और पूरे हरियाणा का देख हम बता नहीं सकते, लेकिन अपने रोहतक क्षेत्र का बता सकते हैं। कांग्रेस पार्टी का, कोसली से भी कांग्रेस पार्टी का है। हमारा बस युवा वर्ग का क्या है, हम युवा वर्ग चाहते हैं कि भाई हमें रोजगार प्राप्त हो, रोजगार चाहते हैं, रोजगार प्राप्त हो, हमारा जीवन अच्छा हो, और क्या, और यही चाहते हैं हम तो।
जी। बताइए बताइए।
कांग्रेस का ही दबदबा चल रहा है।
तो बिना खर्ची पर्ची का जो ये मामला है, जो ये मुद्दा उठाया गया, भाजपा ने उठाया इसका, तो इसके बारे में क्या बोलेंगे?
ऐसा ही है, रोजगार जो सरकार देगी वही सही
हम्म, हम्म, उससे ही अच्छा होगा।
ये बिन बिन खर्ची पर्ची तो बिन खर्ची पर्ची तो बहुत बढ़िया बात है, ये तो ठीक है भाई, एक ज़मीनी स्तर से उठ के भी बंदा लग रहा है,
अच्छा उपाय होगा।
हम्म, हम्म।
पहले ज़मीन स्तर से उठ कर लगता है बंदा, कुछ तो उसका जीवन सुधार होता है।
हम्म, हम्म।
और ठीक है पर्ची खर्ची दिए तो बढ़िया है, ये इसके लिए तो हम बढ़िया काम किया है, हम इसके बात बात कहते हैं। लेकिन वैसे अपने इस क्षेत्र से तो कांग्रेस पार्टी का ही मतलब रुझान चल रहा है, और जब देखते हैं आगे आगे क्या होता है।